हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। काशी हिंदू यूनिवर्सिटी के अंतर्गत तीन सरकारी स्कूलों की शिक्षक भर्ती की बात करेंगे इस वीडियो में। बिल्कुल Permanent Central Government Job रहेगी। Primary teachers, trained graduate teachers, post graduate teachers और इसके अलावा प्रिंसिपल की पोस्ट इनकी vacancy आई हुई है। कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है नोटिफिकेशन में चेक करने वाले हैं, कब से आवेदन स्टार्ट है और एंडिंग date कब रहेगी। यहाँ पर प्राइमरी टीचर्स की अगर बात करें तो केवल बेसिक पे ही जो है 35,400 है, टीजीटी की 44,900 है और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की 47,600 है। प्रिंसिपल की पोस्ट की इससे भी अधिक है जो कि नोटिफिकेशन में आपको दिखाई देगा। ये केवल बेसिक पे है और सरकारी अन्य भत्ते जो भी शामिल होंगे इसमें तो जो पेमेंट है आपकी और भी अधिक रहेगी। यहाँ पर जो है सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल आवेदन करें। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी और वुमेन कैंडिडेट की कोई भी फीस नहीं लगेगी, नो फीस, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे जो है आवेदन करना है। तो आप लोगों को आना होगा काशी हिंदू विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी मेन वेबसाइट पर आप आएँगे तो रिक्रूटमेंट सेक्शन पर आप लोगों को नॉन टीचिंग पोजीशन, तो यहाँ पर जो है नॉन टीचिंग पोजीशन के अंतर्गत इन्होंने एडवर्टीजमेंट को डाल दिया है, लेकिन यहाँ पर जो vacancy आई है वो टीचिंग की आई है। एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान में रखना है क्योंकि बहुत सारी एडवर्टीजमेंट आप देख रहे हैं आती रहती हैं। ये आप देखें एडवर्टीजमेंट नंबर 24/2023-24, ठीक है, ब्रैकेट में है पोजीशन ऑफ स्कूल टीचिंग। तीन स्कूल हैं, C H B S, C H G S and S R S V. ये तीनों ही जो है सरकारी स्कूल हैं। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के अंतर्गत ये तीनों स्कूल आते हैं। आगे है क्लिक here for detail, तो एडवर्टीजमेंट के लिए इस पर क्लिक करेंगे और अगर आप अप्लाई करेंगे तो आगे लिखा है क्लिक here to apply, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। अब चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है क्लिक here for detail, इस पर क्लिक करके एडवर्टीजमेंट, तो ये जो है complete विज्ञापन है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय, Banaras Hindu university, position of school teaching, central Hindu boys school, central Hindu girls school, Shri Ranveer Sanskrit Vidyalaya. तो ये तीनों ही स्कूल हैं जो कि सरकारी स्कूल हैं और ये vacancy बिल्कुल परमानेंट है। ग्रुप ए और बी के अंतर्गत vacancy है। ग्रुप ए में प्रिंसिपल की पोस्ट है, ग्रुप बी में पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी की है और यहाँ पर प्रिंसिपल की पोस्ट आप देख सकते हैं लेवल 12 के अकॉर्डिंग सैलरी दी जाएगी। बाकी की सैलरी मैंने आप लोगों को थंबनेल में लिख ही दी है और बता भी दिया है, ठीक है। बाकी दोबारा आप लोग देख सकते हैं कि प्राइमरी टीचर्स जो है उसकी बेसिक पे केवल 35,400 रहेगी। अब सब्जेक्ट देख लेते हैं।
सबसे पहले पीजीटी में सब्जेक्ट देखें, Hindi, English, mathematics, economics, psychology, history, दर्शन दर्शन शास्त्र होगा शायद, फ़िज़िकल एजुकेशन, फिजिक्स। टीजीटी में सब्जेक्ट है English, mathematics, Urdu, Sanskrit, social studies, science, Hindi, home science, व्याकरण। अब ये व्याकरण हिंदी व्याकरण है या इंग्लिश व्याकरण? आ, हिंदी व्याकरण ही होगा क्योंकि इंग्लिश ग्रामर लिखा होता। ज्योतिष, साहित्य, वेद, दर्शन, म्यूज़िक जिसमें इंस्ट्रूमेंटल एंड वोकल दोनों की है, physical education and agriculture. Primary teachers में ऑल सब्जेक्ट की vacancy है। और अब देख लेते हैं यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है vacancy है, तो you are मतलब अनरिजर्व कैटेगरी, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं जैसे हिंदी है तो हिंदी के लिए जो है एसटी कैटेगरी में एक vacancy है, ठीक है। अनरिजर्व कैटेगरी में इंग्लिश की एक vacancy है और मैथ्स में ओबीसी कैटेगरी की एक vacancy है। तो यहाँ पर यह नहीं सोचना है कि एक ही जो है vacancy है, ये एक जो है हो सकता है आप ही है, ठीक है। तो बिल्कुल कई बार जो है कैंडिडेट सोच लेते हैं vacancy जो है वो बहुत कम है, तो ऐसा सोचकर जो है वो बिल्कुल भी फॉर्म अप्लाई ही नहीं करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जो job है बहुत मुश्किल से मिलती है और बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं ये सोचकर बैठे होते हैं कि जैसे ही vacancy आएगी और हमें पता लगेगा हम फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई करें, आपका नंबर हो सकता है इसमें आ जाए। इसी तरीके से मैथमेटिक्स में आपने देखा ओबीसी में एक है, इकोनॉमिक्स में एक है, अनरिजर्व कैटेगरी यहाँ पर कोई भी आवेदन कर सकता है, psychology, हिस्ट्री, दर्शन, इसमें एक एक है, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में दो vacancy है और अनरिजर्व कैटेगरी की, और यहाँ पर सोशल स्टडीज में सबसे अधिक vacancy एक अनरिजर्व कैटेगरी की है, सभी में है vacancy, दो vacancy यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की है, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की एक है। तो ये आप देख लेंगे और इसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूँगी ताकि नोटिफिकेशन आप दोबारा से अच्छे से देख सकें। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन क्या कही गई है, तो केंद्रीय विद्यालय संगठन के अंतर्गत तो जो क्वालिफिकेशन मांगी जाती है वही यहाँ पर मांगी गई है। पीजीटी में आप देख लें, पीजीटी इंग्लिश के लिए जो है इंग्लिश में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हो, हिंदी के लिए हिंदी या संस्कृत, हिंदी या फिर संस्कृत के साथ में हिंदी आपने एक सब्जेक्ट के रूप में ग्रेजुएशन में पढ़ी हो, और पीजीटी मैथ्स के लिए मैथ, पीजीटी हिस्ट्री के लिए आपने पोस्ट ग्रेजुएशन हिस्ट्री में, इसी तरीके से इकोनॉमिक्स, इसी तरीके से बाकी सब्जेक्ट। और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए जो है यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में जो है वो बीएड कंपलसरी है, ये आपको ध्यान में रखना है। पढ़ाने का जो यहाँ मीडियम है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा, यानी हिंदी मीडियम भी है और इंग्लिश मीडियम भी है।
एज लिमिट क्या कही गई है? तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए जो है अधिकतम आयु सीमा 40 ईयर है। पीजीटी फ़िज़िकल एजुकेशन के लिए एमपीएड 50 परसेंट मार्क्स के साथ में और टीचिंग जो है हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम, यानी हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ आवेदन कर सकते हैं। टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन में आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, तीनों साल आपने पढ़े हो। सोशल स्टडीज़ के लिए जो है यहाँ पर हिस्ट्री, geography, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, जिसमें से हिस्ट्री या geography जो है ये तो एक सब्जेक्ट होना ही चाहिए आपकी ग्रेजुएशन में। तो सारी चीज़ें वही है, केंद्रीय विद्यालय संगठन में जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है वही है। बीएड जो है वो बिल्कुल यहाँ पर पीजीटी के लिए अप्लाई करें, चाहे टीजीटी के लिए अप्लाई करें, बीएड चाहिए ही। टीजीटी में जो है सीटेट भी मांगा गया है, सीटेट यानी कि आपने अगर जिस भी राज्य के टेट क्लियर किया है वो नहीं चलेगा, यहाँ पर मांगा गया है सी टेट, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों ही जो है यहाँ पर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पर सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी test ये आपका क्वालिफाई होना चाहिए। पीजीटी के लिए 40 ईयर थी अधिकतम आयु और टीजीटी के लिए है 35 ईयर। अब देख लेते हैं प्राइमरी टीचर्स के लिए, तो ट्वेल्थ चाहिए, बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने स्पेशल एजुकेशन में डिप्लोमा किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं ट्वेल्थ के साथ में, जिनके पास ग्रेजुएशन 50 परसेंट मार्क्स के साथ में बीएड है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी पीआरटी के लिए इन्होंने बीएड बी बीएड वाले भी जो है एलिजिबल कर दिए हैं, ठीक है। और बाकी प्राइमरी में जो है आपका डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए। एज लिमिट जो है वो थर्टी ईयर है पीआरटी के लिए, तो पीआरटी के लिए थर्टी ईयर है, टीजीटी के लिए थर्टी फाइव ईयर है और पीजीटी के लिए फोर्टी ईयर है। अगर आप अप्लाई करते हैं तो जनरल इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ेंगे आप, उसके बाद ही जो है वो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करिएगा। नेक्स्ट जो है अब बात आती है सिलेक्शन कैसे होगा। सिलेक्शन के लिए जो है बिल्कुल यहाँ पर स्पष्ट है कि आपका एक रिटन एग्जाम होगा, डेमो होगा और उसके बाद जो है आपका रहेगा इंटरव्यू, ठीक है। तो यहाँ पर रिटन test होगा, उसके बाद जो है आप लोगों का प्रेजेंटेशन यानी डेमो होगा और रहेगा इंटरव्यू। जैसे ही आपका ये क्वालिफाई हो जाता है, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को जो है बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ आप लोगों को पहुँचना होगा, ठीक है। तो ये complete एडवर्टीजमेंट जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया है, एप्लीकेशन फीस के बारे में आपको बताया।
वन थाउज़ेंड रुपीज जो है एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर रखी गई है, ठीक है। Shall be paid online by the candidate of UR यानी unreserved, EWS and OBC category for group A. Group A post के लिए, ग्रुप ए पोस्ट में जो है प्रिंसिपल की पोस्ट है उसके लिए वन थाउज़ेंड रुपीज है इन तीनों कैटेगरी के लिए। और अगर आप group B PRT, TGT, PGT के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इन तीनों category unreserved, EWS and OBC इनके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। SC, ST, PWBD category and women candidate इनकी कोई भी फीस नहीं लगेगी। No application fees shall be charge from the candidate SC, ST, PWBD category and women candidate, ठीक है। तो ये मेन वेबसाइट का लिंक बिल्कुल आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया जाएगा। डायरेक्ट आप लोग जो है उस पर क्लिक करेंगे और इस तरीके से जो है आपके सामने होम पेज आएगा। ये रिक्रूटमेंट लिखा हुआ है, सबसे ऊपर लिखा है रिक्रूटमेंट एंड असेसमेंट, इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा और उसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नॉन टीचिंग पोजीशन पर क्लिक करना है, बिल्कुल भी यहाँ पर परेशान नहीं होना है कि हमें जो है टीचर बनना है तो हमें तो टीचिंग पोजीशन देखनी थी, ये गलती से शायद इन्होंने एडवर्टीजमेंट इसमें डाल दी है। तो और भी जो है vacancy जैसे ही जारी होती है बिल्कुल आप लोगों को चैनल के माध्यम से बताई जाएगी। कुछ समय जो है तबीयत खराब होने की वजह से रेगुलर वीडियो नहीं आ पाया है, बट आगे रेगुलर रहेगा। Thank you.